अभी थोड़ी दिर पहले मीडिया से मुझे पता चला कि इन लोगों ने मनीश से सोधिया जी के खिलाफ कोई केस भेजाया CBI को और बहुत जल्दी कुछ दिनों के अंदर CBI मनीश जी को गिरफतार करने वाली है मैंने तो आपको तीन-चार महीने पहले ही बता दिया था इनके लोगों ने हमें बताया था कि मनीश जी को ये गिरफतार करने वाले हैं जल्दी गिरफतार करने वाले हैं तीन-चार महीने पहले बताया था मैंने प्रेस कॉन्फरेंस करके उसके वाद अपने कई भाशनों में असेंबली में मैंने कहा था कि मनीश को गिरफतार करने वाले हैं तो तीं-चार मैने पहले जब इनके लोगों ने मुझे बताए कि मनीश जी को गिरफ़तार करने वाले हैं मैंने का मनीश ने क्या कर दिया किया केस है तो ने बता भी कोई केस नहीं है कुछ मिला नहीं है धून रहे हैं कुछ बना रहे हैं तो अब हमारे देश के अंदर एक नया सिस्टम लागू किया गया है पहले यह तै किया जाता है कि किस आदमी को जेल भेजना है और फिर उसके खिलाफ एक मन गडंत जूटा केस बनाया जाता है और उसे जबरदस्ती जेल भेजा जाता है मेडिया से अभी तक जो मुझे पता चला है कि जो जो ये आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं मैंने सारा अभी चेक कराया पूरा का पूरा केस बिल्कुल जूटा है बिल्कुल जूटा है उसमें रत्ती भर की भी सच्चाई नहीं है मैं मनीज से सोधिया को बाइस साल से जानता हूं सन 2000 में पहली बार मिला था मनीजी से एक बेहद कटर इमानदार आदमी है कटर देश भकत आदमी है हमारे देश में पिछले 75 साल में सरकारी स्कूलों का बेड़ा गर्क कर दिया था इन सारी सरकारों ने मिलके इन सारी पार्टियों ने मिलके बहुत बुरा हाल कर दिया था इन लोगों ने करोडो करोडो बच्चे गरीबों के बच्चे जो इन सरकारी स्कूलों में पढ़ते थे उनका भविश्य अंधकार में था कोई उमीद नहीं थी, गरीब का बच्चा गरीब बनेगा, अमीर का बच्चा अमीर बनेगा, गरीब का बच्चा मजदूरी करेगा, रिक्षा चलाएगा, अमीरों के बच्चे अमीर बनेगे, ये एक सिस्टम पूरे देश के अंदर लागू हो गया था, पहली बार आम आदमी पार्टी की जब सरकार बनी दिल्ली के अंदर मनी सिसोधिया जी एजुकेशन मिनिस्टर बने दिल्ली के अंदर भी सरकारी स्कूलों का बहुत बुरा हाल था दिल्ली के अंदर मनी सिसोधिया ने रात दिन मेहनत करके दिल्ली के सरकारी स्कूलों को शांदार बनाया ऐसा बनाया कि अब अमीर लोग भी अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में भरती करा रहे हैं अमीरों के और गरीबों के बच्चों को एक जैसी शिक्षा मिल रही है, दिल्ली के सरकारी स्कूलों के उपमंदर एक ही डेस्क पे एक जज़ का, एक अफसर का और एक रिक्षे वाला का बच्चा बैठके एक ही डेस्क पे बैठके पढ़ते हैं। मनीश स्कूल ने किवल दिल्ली के स्कूल ठीक नहीं किये, देश के करोडों करोडों बच्चों को एक उमीद दी है कि सरकारी स्कूल भी ठीक हो सकते हैं, गरीबों के बच्चों का भविश्य भी अच्छा हो सकता है। सुपश छे बजे मनीश स्कूल सथिय अपने घर से निकल जाते हैं। और अलग-अलग स्कूलों के अंदर दारा करते हैं, सरकारी स्कूलों के अंदर दारा करते हैं। कि मैं पूछना चाहता हूं कौन भ्रष्टाचारी ऐसा है इस दुनिया के अंदर जो सवेरे छे वजे उठके स्कूलों के दौरे पे निकल जाता है बच्चों का भविष्य बनाना चाहता है कौन भ्रष्टाचारी ऐसा है तो जेल से हमें डर नहीं लगता है इनको थोड़ा सा यह लोग समझ लें कि इनको इनको लगता होगा जेल से हमें डर नहीं लगता तुम लोग सावरकर की ओलाद हो जिसने अंग्रेजों से माफी मांगी थी हम लोग भगत सिंग की ओलाद हैं हम भगत सिंग को अपना दर्श मानते हैं जिसने अंग्रेजों के सामने जुकने से मना कर दिया और फांसी पर लटक गया हमें जेल से फांसे के फंदे से डरने लगा कई बार जेल हो आया हम लोग एक यह सोचने की बात है कि हाथ दो के हमारे पीछे क्यों पढ़े हैं कि आम आदमी पार्टे के पीछे क्यों पढ़े इतने हमारे MLA को यह जेल भेज चुके सारे छूट छूट के आ गए और कोट ने जब छोड़ा तो ऐसे गंदे गंदे और पास किये इन लोगों के खिलाफ कि क्या जूटे सच्चे केस मना रहे हो सतिंदर जृयन को उन्हों ने गिरफतार कर लिया जूटे केस में पिछले माषट अब मनीज对 सोद्याजीнего को गिरफतार करने जा रहे हैं यह तो आखिर ये आम आदमी पार्टी के पीछे क्यों पढ़े हैं हम यह लोगों के पीछे क्यों कर आ है, तीन कारण हैं, पहला कारण mathematics reality, जोग झूटे केस बना-बना के हमारे उपर कीचड फैंकना चाहते हैं, यह दिखाना चाहते हैं, दुनिया को कि देखो ये भी हमारे जैसे ही है, जैसे हम भ्रष्ट हैं, ये भी वैसे ही है, ये भी भ्रष्टाचारी है, पर दुनिया इनके यकीन नहीं कर रहे हैं, दुनिया खुदी कह रहे हैं कि जूटे केस लगा रहे हैं, तो जो मर्जी कर लो, सच सच होता है, जूट ज जूट होता है जितना मर्जी कीचड तुम फेंक लो कीचड चिपक नीरा हमारे उपर है पाक साफ है हम लो सच्चाई के रस्ते पे चलते हैं भगवान हमारे साथ है दूसरा कारण यह हमारे पीछे क्यों पढ़े हैं हाथ दो के जब से पंजाब में आम आदमी पार्टी जीती कि यह नहीं चाहते कि आम आदमी पार्टी पूरे देश के अंदर इनकी टक्कर में खड़ी हो पर मैं नहीं कहना चाहता हूं तुम जो मर्जी कर लो आम आदमी पार्टी अब आम आदमी पार्टी को पूरे देश में फैलने से कोई नहीं रोख सकता आम आदमी पार्टी 24 गंटे बिजली मिले, अच्छी सडके मिले, अच्छा पानी मिले, अच्छी बिजली मिले, फ्री बिजली मिले, सब लोग अच्छी सुविधाय चाहते हैं, हर आदमी चाहता है देश के लिदे ब्रश्टाचार खतम हो, हर आदमी चाहता है मेरा देश दुनिया का नंबर वन देश बने अब आम आदमी पार्टी से उमीद पूरे देश के लोगों को उसको फेलने से कोई नहीं रोप सकता एक अंग्रेजी में कहावत है नो वन कें स्टॉप द आइडिया उस टाइम हैस कम हाम अदमी पाटी इस टाइम हैस कम इंडिया इस टाइम हैस कम भारत का समय आ चुका कोई नहीं रोख सकता और तीसरा कारण यह क्यों हमेरे पीछे हाथ दोके बढ़े हैं दिली के कामों को रोकना चाहते हैं दिली के अंदर जो शांदार काम हो रहे हैं सिंगापूर की सरकार सिंगापूर की सरकार पूरे दुनिया के मेर बुलाये उन्हों हैं और केजरिवाल को बुलाया कि आके इनको जरासा सिखाओ कि आप दिल्ली में किया काम कर दो इससे बड़ी गर्व की बात क्या हो सकती है दिल्ली के कामों की पूरी दुनिया में चरचा हो रही है ट्रम्प साब की वाइफ आई थी वो हमारे स्कूल देखने जाती है यह हमारे दिल्ली के कामों को रोकना चाहते है खासकर दिल्ली में एजुकेशन और हेल्थ में बहुत शांदार काम हुए इसलिए उन्होंने पहले हेल्थ मिनिस्टर को जेल में डाला और अब एजुकेशन इसलिए इनको दो महिने से जेल में हैं दो महिने रख लिए तीन महिने रख लेंगे चार मने फिर निकल आएंगे काम फिर चालू हो जाएंगे मनिस्टर साल में इन पार्टियों ने मिलके देश को बरबाद कर दिया 75 साल में कितने देश हम से आगे निकल गए क्यों हमारे में कोई कमी है भारत के लोगों में कोई कमी है सबसे इंटेलिजेंट लोग हैं भारत के लोग इन पार्टियों ने दगा दिया है इन्होंने लूटा है इन पार्टियों ने मिलके देश को लूटा है ये अपनी रहा है देश जाग रहा है देश ने देख लिया कि हो तो सकता था यार अगर दिल्ली में हो सकता तो पचस्टर साल में क्यों नहीं हो बाकी देश में क्यों नहीं हो इन पार्टियों ने मिलmmalkeर कि देश को जान बूच के गरीब रखा, इन पार्टियों ने मिलके देश को जान बूच के अन्पढ रखा, अब नी होगा, अब मेरा देश दुनिया का नंबर वन देश बनके रह गा, तुम जितने मनीश से सोद्या को जेन में डालनों जितने सत्डिन दरजेन को अर्विंद केजरिवाल को भी डाल को बीठालों पिछडा दौकुब को अरविंद केजरिवाल निकलेंगे खुब मनेस्त सोद्या निकलें गए आप तो देशा कि अब हगा झाल झाल